हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे bukhar may kon kon sa antibiotic tablet diya jata hai. सभी टैबलेट के बारे में आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। एंटीबायोटिक टैबलेट दिया जाता है और fever को कम करने के लिए कौन सा टैबलेट दिया जाता है, इन सभी बातें हम डिटेल से जानेंगे। तो दोस्तों, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना इसी तरह के मेडिकल रिलेटेड जानकारी पाने के लिए। चलिए अभी हम शुरू करते हैं। टैबलेट दिया जाता है वो पैरासीटामोल होता है। दोस्तों, आपको पता ही होगा पैरासीटामोल टैबलेट fever को ठीक करने के लिए दिया जाता है। अभी हम जान लेते हैं उसके साथ कौन सा एंटीबायोटिक देने से fever को जल्दी ठीक करता है, कौन कौन सा एंटीबायोटिक दिया जाता है उसके साथ। ठीक है, पहले जो एंटीबायोटिक दिया होता है उसका नाम है सेफिक्सिन 200 सौ एम जी। ठीक है, इस टैबलेट 200 सौ एम जी का रहता है, इसको दिया जाता है, नहीं तो ओफ्लोक्सासिन दिया जाता है। इन दोनों टैबलेट को यूज किया जाता है ज़्यादातर fever में। सभी डॉक्टर इन दोनों टैबलेट को ही यूज करते हैं fever को ठीक करने के लिए। तो दोस्तों, इन दोनों टैबलेट को दिया जाता है। पैरासीटामोल तो कॉमन है, कॉमन है, आप जानते होंगे। पैरासीटामोल के साथ सेफिक्सिन नहीं तो ओफ्लोक्सासिन दोनों में से कोई एक देना होता है। यह है छोटे बच्चों में भी दिया जाता है और बड़े लोगों में भी दिया जाता है। ठीक है, हम जान लेते हैं इस टैबलेट का डोज। पैरासीटामोल को आप दिन में दो से तीन बार दे सकते हैं। ठीक है, बहुत ज़्यादा fever हुआ है तो तीन बार आप दे सकते हैं। और जो सेफिक्सिम होता है उसको आप सुबह शाम एक एक दे सकते हैं खाना खाने के बाद। और ओफ्लोक्सासिन को भी आप दिन में दो बार दे सकते हैं खाना खाने के बाद। ठीक है, दोनों एंटीबायोटिक को आप दिन में दो बार खाना खाने के बाद दे देंगे। और पैरासीटामोल को आप दिन में तीन बार दे सकते हैं। और बहुत ही ज़्यादा fever हुआ है तो आप दिन में चार बार भी दे सकते हैं।